Sri Maheshwari Times के सभी पाठकों और श्रोताओं को श्रद्धा गट्टानी उदयपुर का नमस्कार। बात हम सबकी विश्वास का बल। स्वामी विवेकानंद जी से किसी ने पूछा कि वो क्या है सब चले जाने के बाद जिसके बल पर पुनः सब कुछ पाया जा सकता है, तो उन्होंने उत्तर दिया विश्वास। स्वयं पर विश्वास, अपने कर्म पर विश्वास, परमात्मा के प्रति विश्वास रखने से सब कुछ पुनः प्राप्त किया जा सकता है। विश्वास ही जीवन का आधार है। यदि विश्वास ही नहीं होगा तो जीवन में आनंद और सौंदर्य के पुष्प भी नहीं खिल सकेंगे। विश्वास के अभाव में जीवन मूल विहीन वृक्ष के समान हो जाता है। जीवन के हर क्षेत्र में विश्वास आवश्यक है और अपने में विश्वास हो, अपनों में विश्वास हो, प्रभु में विश्वास हो तो जीवन शांत, सुखी, आनंदमय बन जाता है। और विश्वास में अद्भुत सामर्थ्य है तो विश्वास के बल पर मनुष्य को ही नहीं परमात्मा को भी अपने वश में किया जा सकता है। इस विश्वास के भरोसे ही आज हिंदुस्तान में, ayodhya में वापस से राम भगवान पधार रहे हैं। ये एक विश्वास का ही एक परम सुख है। आज जब मैं ये तस्वीर देखती हूँ भगवान राम की, तो प्रेम की इस तस्वीर को देखकर इतना प्रेम उमड़ रहा है। ईश्वर के प्रति प्रेम, भक्ति, विश्वास, जीत या प्रशंसा की पराकाष्ठा है। क्या नाम दे इसे, कुछ समझ नहीं आ रहा है। शबरी सी प्रतीक्षा का अंत हुआ या यह पुण्य दिन देखने का सुअवसर प्राप्त हुआ। मेरे सलोने प्रभु को देखकर लगता है कि जन्मों के पुण्यों का फल वापस से मिल गया है। कभी राजा राम को देखकर मन में सुरक्षा की भावना और प्रबल हो जाती है। सिया के वर राम को देखने के लिए मन बलैया लेने को करता है और आतुर हो जाता है, तो कभी राम को देखकर फिर से ayodhya जाने के लिए मन आतुर हो जाता है। तो कभी स्वनाम राशि रघुनंदन रघुकुल शिरोमणि और अपने संबल और अपने आराध्य प्रभु को देखकर सौ सौ बार नतमस्तक हो जाता हूँ। अब बहुत अलग अनुभव है। रो रोना आता है, हंसना आता है और इस तस्वीर में खो जाने को, सब कुछ एक साथ करने को मन कर रहा है। दशरथ नंदन, कौशल्या नंदन, सीता के राम, हनुमान के प्रभु, लक्ष्मण, भरत और शत्रुघ्न के सर्वश्रेष्ठ भ्राता, ayodhya प्रति रघुवंशी राजा राम के सदा ही जय हो और जय जयकार हो। पूरा हमारा हिंदुस्तान, हमारा bharat राममय हो चुका है। तो जय जय सिया राम, जय जय सिया राम, श्री रामचंद्र भगवान की जय। राम को तो आना ही था और आ गए राम। जय महेश।